जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका gk gs wala में। दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं Top 100 gk question जो कि हिंदी में है। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हर परीक्षा में हर साल बार-बार पूछे जाते हैं। दोस्तों यह जीके के क्वेश्चंस हैं और वन लाइनर क्वेश्चंस हैं। जल्दी जल्दी देखेंगे, ध्यान से देखिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की क्लास।
इसमें पहला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? अमृतसर में। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। भारत के संविधान का पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में रेलवे की शुरुआत कब से हुई? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। भारत में रेलवे की शुरुआत कब से हुई थी? 1853 से। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन कब हुआ? असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था। सातवां प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका कब गए? तो याद रखिएगा 1893 ईस्वी में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका गए थे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, याद रखिएगा। आठवां प्रश्न है दोस्तों, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो याद रखिएगा 1917 में चंपारण सत्याग्रह हुआ था। याद रखिएगा जो सन वाले क्वेश्चंस होते हैं उनमें ज़्यादा कंफ्यूजन होती है, इसलिए सन वाले क्वेश्चंस ज़्यादा पूछता है दोस्तों, और इसीलिए मैंने सन वाले क्वेश्चंस को यहाँ पे ज़्यादा लिया है। चौरी चौरा कांड कब हुआ? तो याद रखिएगा दोस्तों, चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 में हुआ था। याद रखिएगा कभी-कभी ऐसे देता है 6 फरवरी, 12 फरवरी या फिर 18 फरवरी 1922, इसलिए याद रखिएगा 5 फरवरी पहले याद रखिए आप लोग, 1922 तो याद रख लेंगे लेकिन 5 फरवरी को भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बंगाल का विभाजन की घोषणा कब हुई? तो याद रखिएगा 1905 में बंगाल के विभाजन की घोषणा हुई थी। ग्यारहवां प्रश्न है, काला कानून किसे कहा गया है? तो याद रखिएगा रोलेट एक्ट को काला कानून कहा गया है। बारहवां प्रश्न है दोस्तों, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तो 1919 में। कहाँ हुआ था? अमृतसर में। तेरहवां प्रश्न है दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष आरंभ हुआ? तो 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ था।
चौदहवां प्रश्न है, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक की रचना किसने किया था? अशोक मेहता, ये मेहता है, अशोक मेहता ने द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक की रचना किए थे। पंद्रहवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के गदर को किसने क्रांति का नाम दिया? तो याद रखिएगा, कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ सत्तावन के गदर को क्रांति का नाम दिया था। सोलहवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। चर्बी वाला कारतूस, ये गाय की चर्बी से कारतूस बनाया जाता था और उसको मुंह से छील करके गन में लगाया जाता था, इसलिए हमारे भारत के लोग उसका विरोध करते थे। इसलिए इसका प्रमुख कारण था कि अठारह सौ सत्तावन में क्रांति आरंभ हुई थी। सत्रहवां प्रश्न है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कई बार पूछ चुका है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न है, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान में हुआ था? तो याद रखिएगा काशी में। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो 1855 में संथाल विद्रोह हुआ था। जितने सन वाले क्वेश्चन है दोस्तों, हम ये कहेंगे कि आप उसको लिख लीजिए, क्योंकि लिखने से अच्छी तरह से याद हो जाता है। प्रश्न नंबर 20 है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना भारत में कब हुआ है? तो याद रखिएगा 1600 ईस्वी में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना भारत में हुआ था। इक्कीसवां प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। संथाल विद्रोह का नेता सिंधु और काहू थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाईसवां प्रश्न है, भारत में अंग्रेजों द्वारा उपनिवेश की स्थापना का मुख्य कारण क्या था? तो याद रखिएगा, कच्चा माल प्राप्त करना तथा उनके द्वारा निर्मित वस्तु को भारत में बेचना। क्या था? याद रखिएगा, कच्चा माल प्राप्त करना तथा उनके द्वारा निर्मित वस्तु को भारत में बेचना। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की? याद रखिएगा, शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान की थी। अगला प्रश्न है, भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन था? भारत आने वाला प्रथम यूरोपीय पुर्तगाल था।
प्रश्न नंबर 25 है दोस्तों, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, भले आसान लग रहा हो ये आपको, लेकिन ये कई बार परीक्षा में पूछ चुका है और आगे भी पूछेगा कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था। तो प्लासी का युद्ध 1753 में हुआ था। अगला प्रश्न है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा अजमेर में। अगला प्रश्न है दोस्तों, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कबीर का। अट्ठाईसवां प्रश्न है दोस्तों, बंगाल का प्रसिद्ध सेन कौन था? तो याद रखिएगा चैत्र महाप्रभु, चैत्य महाप्रभु बंगाल का प्रसिद्ध सेन था। अगला प्रश्न है दोस्तों, तलवंडी नामक स्थान में किसका जन्म हुआ था? तो गुरु नानक देव का। अगला प्रश्न है, महाकवि कबीर किसके शिष्य थे? तो याद रखिएगा महाकवि कबीर रामानंद के शिष्य थे। इकतीसवां प्रश्न है, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर भारत में मुगल वंश का संस्थापक था। भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो याद रखिएगा दोस्तों बहादुर शाह जफर भारत का अंतिम मुगल सम्राट था। प्रश्न नंबर 33 है, पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो याद रखिएगा पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में हुआ था। प्रश्न नंबर 34 है, अकबर ने कब दीन ए इलाही धर्म चलाया? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, अकबर ने 1581 में दीन ए इलाही धर्म चलाया था। प्रश्न नंबर 35 है दोस्तों, अकबर का वित्तीय मंत्री कौन था? याद रखिएगा राजा टोडरमल अकबर का वित्तीय मंत्री था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 36 है दोस्तों, अकबर द्वारा चलाया गया दीन ए इलाही धर्म को मानने वाले एकमात्र हिंदू का नाम क्या था? तो याद रखिएगा बीरबल एक ऐसे हिंदू थे जो अकबर द्वारा चलाया गया दीन ए इलाही धर्म को मानते थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 37 है दोस्तों, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो याद रखिएगा ताजमहल यमुना नदी के किनारे स्थित है। प्रश्न नंबर 38 है, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो याद रखिएगा ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। अगला प्रश्न है, अकबरनामा की रचना किसने की? तो याद रखिएगा अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? तो याद रखिएगा, महाभारत की रचना संस्कृत भाषा में हुई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र के मैदान में कितने दिनों तक चला? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 18 दिनों तक महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र के मैदान में चला था। गंगा पुत्र किसे कहा जाता है? भीष्म को गंगा पुत्र कहा जाता है दोस्तों। महाभारत की विषय वस्तु कितने प्रकार में है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। महाभारत की विषय वस्तु दो प्रकार में है। अगला प्रश्न है, महाभारत में कितने प्रकार के युद्ध का वर्णन है? महाभारत में आठ प्रकार के युद्ध का वर्णन है। आठ प्रकार के मतलब है दोस्तों, जो चक्रव्यूह रचे जाते हैं उस तरह के आठ प्रकार के युद्ध का वर्णन है। महाभारत की रचना किसने की? महाभारत की रचना वेद व्यास ने की थी। मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक अशोक था। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा, अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य और चाणक्य हैं। प्रश्न नंबर 47 है, भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है और आगे भी पूछेगा, याद रखिएगा। प्राचीन काल में मगध की राजधानी कहाँ थी? तो याद रखिएगा, प्राचीन काल में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में थी। प्रश्न नंबर 49 है, अर्थशास्त्र की रचना कब हुई? तो याद रखिएगा, चारवीं शताब्दी ईसा पूर्व अर्थशास्त्र की रचना हुई थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की? राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में की थी। तृतीय बौद्ध संस्कृति किसके शासनकाल में हुआ था? तृतीय बौद्ध संगीति अशोक के शासनकाल में हुआ था। तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये कई बार पूछ चुका है। अकबर ने तंबाकू का सेवन प्रथम सर्वप्रथम मुगल सम्राट था। अकबर एक ऐसा मुगल सम्राट था जिसने सर्वप्रथम तंबाकू का सेवन किया था। ये कई बार पूछा है और आगे भी पूछ सकता है दोस्तों। प्रश्न नंबर 53 है, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 ईस्वी में हुआ था।
प्रश्न नंबर 54 है, अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का आरंभ हुआ था। तो याद रखिएगा 10 मई को, 10 मई को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? हरिहर और बुक्का ये दोनों भाई थे दोस्तों। हरिहर और बुक्का ये दोनों भाई थे, इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर 56 है, विजयनगर के शासकों ने अपने आप को क्या कहा है? तो याद रखिएगा राय कहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयभद्र द्वारा किया गया था। प्रश्न नंबर 58 है, मेगास्थनीज कौन था? तो मेगास्थनीज एक राजदूत था। अगला प्रश्न है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या 18 है दोस्तों। तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तक्षशिला विश्वविद्यालय इस समय पाकिस्तान में स्थित है। प्रश्न नंबर 68 है, 61 है, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक चंद्रगुप्त मौर्य थे। बौद्ध परंपरा में अशोक के कितने स्तूपों का निर्माण कराया? बौद्ध परंपरा में अशोक ने कितने स्तूपों का निर्माण कराया था? चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया था दोस्तों। जैन धर्म का प्रथम तीर्थकार थे, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार ऋषभदेव थे। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में कौन सा नया सिद्धांत जोड़ा था? तो याद रखिएगा ब्रह्मचर्य को जोड़ा था। अगला प्रश्न है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? तो बिहार में चंपारण सत्याग्रह 1917 में शुरू हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर 66 है, 1919 के अधिनियम को कहा जाता है। 1919 के अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट कहा जाता है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। साइमन कमीशन 1928 ईस्वी में भारत आया था। अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा दोस्तों, स्वराज पार्टी के संस्थापक मोतीलाल नेहरू और सी आर दास थे।
ये कई बार पूछा है क्वेश्चन, याद रखिएगा। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब से किया था? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1920 से आरंभ किए थे। प्रश्न नंबर 17 है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा गांधी जी ने दिया था। अगला प्रश्न है, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? पूना समझौता 1932 ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा जीके में दोस्तों जो जीके के प्रश्न आते हैं उसमें गांधी जी से रिलेटेड एक या दो क्वेश्चंस जरूर रहते हैं, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर 72 है, रोलेट कानून किस वर्ष पारित हुआ? रोलेट एक्ट 1919 में पारित हुआ था। प्रश्न नंबर 73 है, डांडी किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, डांडी गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान सभा का गठन किस वर्ष हुआ? तो संविधान सभा का गठन 1946 ईस्वी में हुआ था। प्रश्न नंबर 75 है, 1950 ईस्वी की योजना आयोग का अध्यक्ष कौन था? वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू 1950 के योजना आयोग के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय राज्य जन कॉन्फ्रेंस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो 1927 ईस्वी में अखिल भारतीय राज्य जन कॉन्फ्रेंस का प्रथम अधिवेशन हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदू परंपरा में मोक्ष प्राप्ति का मार्ग है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये आ भी सकता है, इसे लिख लीजिए। हिंदू परंपरा में मोक्ष प्राप्ति का मार्ग क्या है? ज्ञान मार्ग है, कर्म मार्ग है, उसके बाद भक्ति मार्ग है दोस्तों। अगला प्रश्न है, खानकाह का अर्थ है, तो याद रखिएगा खानकाह का अर्थ आश्रम होता है दोस्तों। प्रश्न नंबर 79 है, खालसा का अर्थ है, खालसा का अर्थ होता है गुरु गोविंद सिंह। इस समय पंजाब चर्चा में है दोस्तों, तो याद रखिएगा पंजाब से ये रिलेटेड है और ये क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगला प्रश्न है, मालिक मोहम्मद जासी, नहीं सॉरी इसमें टाइपिंग करने में कुछ गलती हो गई है। मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत था, तो याद रखिएगा एक प्रेमाख्यान था। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, याद रखिए। प्रश्न नंबर 81 है, दक्कन का युद्ध को कहा जाता है, तो याद रखिएगा तालीकोटा का युद्ध। दक्कन के युद्ध को तालीकोटा का युद्ध कहा जाता है। Top 100 gk questions hindi में है दोस्तों। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हुई थी।
अगला प्रश्न है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना कब हुई? भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 ईस्वी में हुई थी। प्रश्न नंबर 84 है, बाबरनामा का कौन सा भाग आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है? बाबरनामा का कौन सा भाग आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है? तृतीय भाग। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। महावीर स्वामी के, के माता का नाम क्या था? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। त्रिशला महावीर स्वामी के माता का नाम था। अगला प्रश्न है दोस्तों, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। याद रखिएगा, कितने लोग महावीर स्वामी लगाकर चले आते हैं, तो याद रखिएगा पार्श्वनाथ थे। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो याद रखिएगा पीपल का वृक्ष था, ना कि बरगद का। कितने लोग बरगद लगाकर चले आते हैं, इतना आसान क्वेश्चन होता है और अपना एक नंबर गंवा के चले आते हैं, और इस पर 25 जो पॉइंट होते हैं वो भी कट जाते हैं। याद रखिएगा। प्राचीन भारत महाकाव्य है, प्राचीन भारत महाकाव्य रामायण और महाभारत है। प्रश्न नंबर 90 है, हड़प्पा की बस्ती कितने भागों में विभक्त थी? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। हड़प्पा की बस्ती दो भागों में विभक्त थी। अगला प्रश्न है, सर्वे ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। तो याद रखिएगा सर्वे ऑफ इंडिया का गठन अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। प्रश्न नंबर 92 है, हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई थी? हिंदू महासभा की स्थापना 1913 ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी दोस्तों। प्रश्न नंबर 94 है, भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है। तो याद रखिएगा राष्ट्रपति में। वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, आसान है लेकिन याद रखिएगा ये कई बार पूछ चुका है। भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता किसके में निहित होती है? तो राष्ट्रपति में निहित होती है। प्रश्न नंबर 95 है दोस्तों, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, 1911 ईस्वी में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था। प्रश्न नंबर 96 है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो याद रखिएगा कुंवर सिंह ने किया था। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। हम्पी में प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर स्थित है। प्रश्न नंबर 98 है दोस्तों, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था दोस्तों। भगत सिंह हमारे आइडल भी हैं। प्रश्न नंबर 99 है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अगला प्रश्न है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपके कौन से क्रांतिकारी आपके आइडल हैं। बाकी तो सभी लोग हीरो ही थे। प्रश्न नंबर 100 है दोस्तों, सर्वप्रथम भारत में सोने के सिक्के किस राजा ने जारी किया था? राजा नहीं है, किस राजा ने जारी किया था? तो याद रखिएगा यवन राजा ने सर्वप्रथम भारत में सोने के सिक्के जारी किए थे। दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस जो 100 है मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ये इसमें से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो 5-6 बार पूछे जा चुके हैं, 5 से 6 बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं परीक्षा में और आगे भी पूछे जाने की संभावना है, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं दोस्तों। और वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताइएगा, एक वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।